हलो दोस्तों ट्रेबल ब्लोग की एक नई वीडियो में फिर से आपका स्वागत है मैं हूँ जुतेंद्र और आप देख रहे हैं बाके बिहारी टूर एंड ट्रेबल ब्लोग तो दोस्तों हिमानचल प्रदेश के बीर बिलिंग में था और रस्ते में जाते वक्त मुझे एक बुद्ध का टेंपल मिला और जो टेंपल का नाम है वो है चिंग जॉंग यहां पे आप आ सकते हैं जब आप बिलिंग में आते हैं तो देख सकते हैं और काफी अच्छा प्ले मंदर लगा काफी मजा आया देखकर समें तो काफी इंट्रस्टं प्लेस है काफी सुनदर प्लेस है चारो तरफ से हुर्याली फूलों से भढ़ा बागान और बीच में बुद्ध की मूर्तियां लगाई गई हैं काफी सुन्दर है और चार तरप से इस तरह से आप देखेंगे जो पुरानी वस्तुक अला की मूर्तियां हैं वो लगाई गई है और जाते वक्त इस प्लेस की वीडियो रिकॉर्ड करूँ क्योंकि काफी सुन्दर लगा काफी अच्छा प्लेस लगा इसलिए छोटी सी वीडियो को रिकॉर्ड की जाए जरूर की जाए अब चलता हूं मंदिर की तरफ टेंपल की तरफ उसकी बारे में भी कुछ इंप्लिसन अब चलता हूं मैं बढ़ता हूं अंदर मंदर की तरफ यहां से इंट्री है यहां से मंदिर परिसर के लिए इंट्री का इंडिकेशन दिया गया है और यह काफी सांत और काफी सुन्दर प्लेस है जाते वक्त एक बार आप जरूर विजिट कीजे क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला है दस-पांच मिनिट में ही आप मंदिर की तरफ पहुंच जाएंगा और खूपसूरत सा व्यू सांत महोल नैचुरल व्यूटी प्राकृतिक सुन्दर ता को आप देख पाएंगे खूपसूरत अपने टक्टकी लगया अपने खुली निगाहों से इसक मंदिर के बिल्कुल करीब आचूपया अब ठीक अस dispiसे यहां इनका विल्डме है यहीं पर घर रहा है और इस्तरा की चीजें हमने पहली बार देख अगर आप भी आना चाहते हैं तो निकल लिए हिमांचल प्रदेश के टूर पर क्योंकि ऐसी बहुत सी सारी जगें हैं जो आप देख सकते हैं हिमांचल प्रदेश में काफी मज़ा आएगा जो आप इस तरह के प्लेसे पर विजट करेंगे सुन्दर प्लेसे साथ में प्राक्रितिक क्या लिखा गया है अगर आप समझते हैं आप अगर कहीं से भी मारी वीडियो देखते हैं अगर आप इस लंग्योज को समझते हैं तो कमेंट करिए बताईए क्या क्या लिखा था तो हमें भी कुछ पता चले वैसे देख रहे हैं काफी सुन्दर है इस तरह से यहां से देखने को मिल रहा है यह देखे जिसे मैंने पताया था पुरानी वस्तुकला की बनी मूर्तिया यहां देखने को मिल रही है और कफी अच्छा भी लगा है मैंने सोचा कि क्यों जाते वक्त थोड़ी सी ही एक छोटी सी इंफॉर्मेशन की वीडियो बना ली जाए ताकि जब ही अच्छा लग रहा है देखने में और यह दिखे हैं मुझे लग रहा है पक्तर की बनी हुई मूर्तिया है तो काफी अच्छा देखने में फील हो रहा है काफी अच्छा लग रहा है मन को सुकून मन को तसल्ली और मन को छूज वरने वाला ऐसा कुछ यहां का नेचर है य यहां पर देक कहा वैसे यहां पर मुख्यरूप से टिपथी समुदाय की बस्तिया हैं टिपथी समुदाय को लोग जादा रहते हैं और यही वज़ा है कि लोग इससे क़ाष्जा प्रभावित भी हुए हैं बड़ा मज़ा आ रहा ऐसे प्लेस पर आकर बड़ा सुन्दर लग रहा बड़ा सांत महोल है और मंदिर मेरे ठीक सामने ही सॉरी माफ की जग मेरे ठीक पीछे ही है वहां अंदर जाने की और वीडियो बनाने की बिल्कुल भी परमिशन नहीं है पर बाहर से ही मैं जो भी इन प बाहर से कह सकता हूं चार्व तरफ से मुटियों से सजा है और मंदिर परिशर वह है मेरे मंदिर वह है तो काफी अच्छा मंदिर है आप इस प्लेस पर आ रहे हैं तो आप आ सकते हैं क्योंकि बीर बिलिंग की बिल्कुल पास है अगर आप दूर देखेंगे तो वहां पर लाइडिंग करते हैं तो अगर आप वह एडवन्चर अक्टिविटी करने के लिए आना चाहते हैं उस चीज के आप सवकीन है तो आप ज़रूर आईये विजिट की हिवानचल पदेश में च्छा वक्त न लेते हुए आज की वीडियो की यातरा को यहीं करता हूं खत्म और ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आज की वीडियो की यातरा को यहीं करता हूँ खतम और लेता हूँ आपसे विदा निकलता हूँ किसी और प्लेस के लिए क्योंकि कुल्लू, मनाली, सिमला, कसोल वगरा वगरा धेर सारे प्लेसेस बाकि हैं वो सारे प्लेसेस की वीडियो भी बाइबाई दूसो